Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश का चैप्टर एट, जिसका नाम है going places. तो एक बार हम ये चेक कर लेते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। सो इस क्लास, आज के इस क्लास में हम देखने वाले हैं इस चैप्टर का एक छोटा सा स्केच, देन स्टोरी की summary, NCERT questions, PYQs and long answer questions. तो जैसा कि इसके पहले के कुछ चैप्टर्स, जो, जो चैप्टर्स थे हमारे पैनकेक्स एंड इंटरव्यू, उन दोनों में मैंने आपको बताया था कि पीवाईक्यूज उतने इंपॉर्टेंट आए नहीं, इसलिए क्वेश्चंस कम है। बट going places ये जो चैप्टर ये हमारे मेन बुक का लास्ट चैप्टर है एंड इस चैप्टर से कंटिन्यूअसली एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है हमारे ट्वेल्थ क्लास के मेन कोर्स रीडिंग बुक के लिए। सो, इस चैप्टर को हमें बहुत ही ध्यान से समझना है, इसलिए इसमें काफी सारे क्वेश्चंस भी हैं। तो एक बार हम ये देख लेते हैं कि इस स्टोरी में हमें देखना क्या है। छोटा सा इस स्टोरी का स्केच हम देख लेते हैं। सो going places, इसके राइटर है ए आर बॉर्टन। अब इसके जो मेन कैरेक्टर्स है वो हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सोफी जो मेन कैरेक्टर है, जिसपे ये पूरी, अ, स्टोरी बेस्ड है, उस कैरेक्टर का नाम है सोफी। एंड जो सेकंड कैरेक्टर है वो उसकी दोस्त जेन-, जेंसी। डैनी कैसी एक फुटबॉलर है, जियोफ सोफी का बड़ा भाई है एंड सोफी का फादर। ये जो फाइव कैरेक्टर्स हैं ये हमारी इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स हैं। अब ये स्टोरी है किस चीज से रिलेटेड? ये स्टोरी है एडोलसेंट फैंटासाइजिंग के बारे में या एडल्ट फैंटासाइजिंग के बारे में, मींस डे ड्रीमिंग के बारे में, ख्याली पुलाव पकाने के बारे में एक स्टोरी है। दिन में सपने देखने पे बेस्ड ये स्टोरी है एंड हीरो वॉरशिपिंग पे बेस्ड ये स्टोरी है। Hero worshipping in the sense किसी एक ऐसे व्यक्ति को पूरी तरीके से मान लेना, अ, इतनी, अ, हद तक उसका, उसको पसंद करना कि ऐसा लगे कि वो हमारे सामने ही है एंड उसकी कोई भी चीज आपको गलत ना लगे, उसे हम कहते हैं हीरो वॉरशिपिंग। मीन्स किसी, अ, प्लेयर को, किसी पॉलिटिशियन को, किसी एक्टर को एक तरीके से पूजा करना, इसे कहते हैं हीरो वॉरशिपिंग। अब ये सारी चीजें एक्सप्लेन की गई है इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर, मेन कैरेक्टर सोफी के थ्रू। सो आज की इस स्टोरी में हम देखने वाले हैं ये सारी चीजें। तो अब आपका सारा ध्यान इस वीडियो पे होना चाहिए क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन, जो क्योंकि अगर स्टोरी की समरी आपको अच्छे से समझ आ जाए तो सारे क्वेश्चंस आपसे इजीली बन जाएंगे। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary. Going places by A R Borton. ये स्टोरी है हमारे मेन कैरेक्टर सोफी, जो कि एक बच्ची है, उसके ऊपर। सोफी एक डे ड्रीमर है, ख्याली पुलाव पकाती है एंड दिन में सपने देखती है। सो ये स्टोरी कुछ इस तरीके से सेटअप है। सोफी अपनी दोस्त जेंसी के साथ स्कूल से वापस आ रही थी एंड वो जेंसी को अपने सपनों के बारे में बता रही थी कि अपने फ्यूचर में वो क्या प्लान करना चाहती है। सोफी कहती है कि मैं एक बुटीक ओपन करूंगी अपना खुद का।
जैंसी जो है सोफी की फ्रेंड, वो काफी प्रैक्टिकल बच्ची है, वो उसे ख्याली पुलाव पकाना बिल्कुल भी नहीं पसंद। वो अर्थ में रहती है, वो रियलिटी में रहती है एंड प्रैक्टिकली सोचती है। तो वो उसे कहती है कि बुटीक ओपन करने के लिए बहुत पैसे लगते हैं। तो इस पर सोफी का रिप्लाई आता है कि मैं मैनेजर बन जाऊंगी और उस बीच में जो पैसे कमाऊंगी उन्हें सेव कर लूंगी एंड बाद में अपना बुटीक ओपन कर लूंगी। जैंसी फिर से प्रैक्टिकल रिप्लाई देती है उसे। क्या प्रैक्टिकल रिप्लाई देती है कि कोई भी तुम्हें डायरेक्टली मैनेजर नहीं बना देगा, पहले तुम्हें धीरे धीरे काम करना पड़ेगा। एक्चुअली जैंसी ये चाहती है कि जैसे मैं प्रैक्टिकली सोचती हूं वैसा ही सोफी भी प्रैक्टिकली सोचे, बट ये चीज सोफी को परेशान नहीं करती। जैंसी के बार बार कहने पर भी सोफी जो है वो दिन में सपने देखना नहीं छोड़ती है। अब सोफी आगे चल के उसे अचानक से कहती कि मैं एक एक्ट्रेस बनूंगी। जैंसी उसके बात को ध्यान नहीं देती क्योंकि उसे पता है कि उनका जो फ्यूचर है, उनका फ्यूचर पहले से डिसाइडेड है, उन्हें आगे चल के बिस्किट फैक्ट्री में ही काम करना है। तो सोफी ऐसे अपने कई सारे सपनों के बारे में बताती है कि उसे एक्ट्रेस क्यों बनना है, क्योंकि अगर वो एक्ट्रेस बन गई तो एक्ट्रेस फुल टाइम काम नहीं करते, वो अपने बुटीक पे भी ध्यान दे पाएगी। तो यही बात करते हुए वो लोग अपने घर पे एंटर करते हैं। तो जैंसी उसे कहती है कि अगर गलती से भी तुम्हारे पास पैसे आ भी गए तो सबसे पहले तुम्हें घर बनाना। तो इस पर जो जैंसी का बड़ा भा-, जैंसी का जो भाई है डेरेक, वो कहता है कि इसे तो ऐसा लगता है कि पैसे जो है वो पेड़ पे उगते हैं। और सोफी की मम्मी जो है वो उसके दिन के सपनों के बारे में सुन सुन के उस पर हंस देती है। अब जब सोफी अपने घर पहुंचती है तो वो देखती है कि उसकी मम्मी की कमर काफी मुड़ चुकी है घर के बोझ के तले, एंड ये सारी चीजें वो सोच के तुरंत वो अपने भाई को ढूंढने जाती है उस दिन का एक कहानी सुनाने। अब उसका भाई जो है जिसका नाम है जियोफ, वो तीन साल पहले स्कूल से पास आउट हो चुका है एंड अब वो एज अ मैकेनिक काम करता है, मोटर मैकेनिक। तो वो अपने बाइक के कुछ पार्ट्स को इधर उधर कर रहा था, तो वो जमीन के अंदर नीचे लेटा हुआ था एंड सोफी अंदर जाके जियोफ को बताती है। जियोफ काफी शांत था, जियोफ का कैरेक्टर हम देख लेते हैं, वो बहुत ही शांत था और वो बड़ा हो चुका था इसलिए उसे ज्यादा बात करना नहीं पसंद था। और सो, सोफी ये चाहती थी कि वो अपने बड़े भाई के थोड़ा क्लोज्ड हो। वो हमेशा उससे ये जलन में रहती थी कि ये किस दुनिया में खोए रहता है, ये इतना शांत क्यों रहता है। वो सिर्फ ये चाहती थी कि किसी दिन वो उसे अपने साथ उस दुनिया में ले चले जहां वो खोए रहता है। बट सोफी के पापा भी इस चीज के लिए मना करते थे एंड जियोफ भी उसे छोटी समझता था, उसकी उम्र को कम समझता था। लेकिन सोफी सिर्फ यही चाहती थी कि वो अपने भाई के साथ बाइक के पीछे बैठे एंड ये उसके सपने थे। अब वो उस दिन के बारे में जो चीज उसके साथ हुआ वो अपने भाई को बताती है। जियोफ को बताती है कि वो डैनी कैसी से मिली। डैनी केसी एक बहुत बड़ा फुटबॉलर था जो कि उस एरिया में मैच खेलने उस वक्त पे आया हुआ था। तो जियोफ को वो बताती है कि आज मैं डैनी केसी से मिली, बट जियोफ मानने से इनकार देते कर, कर देता है क्योंकि उसे पता है कि ये दिन में सपने देखती है। तो वो समझता है कि इस बार भी वो झूठ बोल रही है एंड उसे मना कर देता है कि इग्नोर कर देता है, हंस देता है।
अब उसे ये चीज पसंद नहीं आता, वो फिर से उसके फिजिकल अपीयरेंस के बारे में बताती है कि डैनी कैसी कैसा दिखता है, जिससे कि उसे थोड़ा और यकीन हो, बट वो फिर भी नहीं मानता। इस तरीके से बार बार सोफी के बताने पे वो इस चीज पे बिलीव कर लेता है फाइनली, एंड वो जाके उसके पापा को बता देता है। बट उसके पापा फिर से बिलीव नहीं करते एंड उसे मना कर देते। इस पे सोफी गुस्सा हो जाती है। तो लास्ट में उसके पापा उससे कहते हैं कि किसी दिन दिन में सपने देखने की आदत तुम्हें ट्रबल में डाल सकती, तुम्हें फंसा सकती है। सोफी इस चीज को ध्यान नहीं देती एंड वो अपने भाई जॉफ को बताती है डैनी केसी से अपने डेट के बारे में। अब होता यह है कि नेक्स्ट डे सोफी की पूरी फैमिली फुटबॉल मैच देखने जा रहती है एंड जो डैनी केसी की टीम है वो फुटबॉल मैच जीत जाती है एंड उसमें मेन रोल प्ले करता है डैनी केसी। वहां पे सब लोग उसे देखते हैं। तभी जैंसी सोफी के पास पहुंचती है एंड उसे फिर वहां पे पता चलता है कि जैंसी को पहले से ही पता है सोफी का डैनी केसी से मिलने वाली बात, तो इस चीज कि क्यों उसने ये सारी बात अपने शहर में फैला दी। बट जब उसे पता चलता है कि जैंसी को उसके डेट के बारे में नहीं पता है तो उसे थोड़ा रिलैक्सिंग फील होता है। नेक्स्ट डे अपने भाई को सोफी बताती है कि उस दिन तो हमारे पास पेन या पेंसिल कुछ भी नहीं था, लेकिन आज उसने मुझे वादा किया है कि वो मुझे अपना ऑटोग्राफ दे ही देगा। तो नेक्स्ट डे जो सोफी है वो कैनाल में जाती है एंड डैनी केसी का वेट करने लगती है। अब डैनी केसी का वो वेट करते करते अपना सारा इमेजिनेशन वहां पे वो देखते रहती कि जब वो आएगा तो वो क्या क्या होगा, बट डैनी केसी वहां नहीं आता। बहुत टाइम निकल जाता है, वो नहीं आता। एंड अब उसे रियलिटी रियलाइज होती कि डैनी केसी जो है वो सच में उससे मिलने उस दिन नहीं आ पाया। वो ये सोचने लगती कि अब मैं घर में कैसे बताऊंगी, अब फिर से कोई मेरी बातों को यकीन नहीं करेगा। तो वो फिर से अपने मन में ख्याली पुलाव पकाने लगती है कि डैनी कैसी आज उससे मिला, आज फिर से उनके पास पेन नहीं था इसलिए वो लोग ऑटोग्राफ नहीं ले पाए, बट रियलिटी के बोझ में वो दबते जाती है। एंड अब उसे पता अच्छे से रियलाइज हो जाता है कि डैनी कैसी उससे मिलने नहीं आ पाया। डैनी कैसी जो था वो काफी यंग एज का था और जो सोफी थी वो उसे अपना आइडल मान चुकी थी क्योंकि वो बहुत ही फेमस प्लेयर था, बहुत ही फेमस स्पोर्ट्स पर्सन था और उसने उसे पहली बार एक मैच में खेलते हुए देखा था एंड वही बस एक टाइम था जिसमें डैनी कैसी को उसने आज तक देखा था। उससे पहले और उसके बाद वो आज तक डैनी कैसी से नहीं मिली थी और ये भी उसके माइंड का एक इमेजिनेशन ही था। और यहाँ पे हमारी स्टोरी जो है वो एंड हो जाती है। तो ये थी हमारी story going places by the writer A R Barton. And अब हम इस क्वेश्चन का, इस चैप्टर के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं कि किस टाइप से क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आ सकते हैं एंड summary, मोरल, ये सब हम इस स्टोरी के क्वेश्चन वाले सेक्शन में डिस्कस करेंगे। तो आइए हम हमारा पहला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, what were the options that Sophie was dreaming of, why does Jancy discourage her dreaming from having such dreams. Okay, सो जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसका आंसर एक बार हम देखते हैं कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो सोफी है वो क्या-क्या चीजों का सपना देख रही थी उस टाइम पे जब स्कूल से वो अपने दोस्त के साथ वापस आ रही थी, एंड जेंसी किस रीजन से उसे ये सारे सपने देखने से मना कर रही थी। तो सोफी के सपने के बारे में हमें पता है कि वो क्या करना चाहती थी, बुटीक ओपन करना चाहती थी, और इसके लिए वो क्या सोचती कि सबसे पहले वो एक मैनेजर बन जाएगी जिससे वो सेविंग्स अपना करेगी, एंड then वो क्या बन जाएगी, एक्ट्रेस बन जाएगी, जिसकी वजह से उसे फुल टाइम काम नहीं करना पड़ेगा एंड वो अपने बुटीक को भी ध्यान दे पाएगी। बट अब हम बात करते हैं जेंसी का कि जेंसी उसे इस चीज के लिए क्यों डिस्करेज कर रही थी, क्योंकि जेंसी को रियलिटी पता थी। उनकी रियलिटी क्या थी कि फ्यूचर में उन्हें एक बिस्किट फैक्ट्री में काम करना है, एंड दैट्स वाई वो, अ, जो सोफी है उसे मना कर रही थी कि अगर बाद में उस रियलिटी उसे हिट करेगी, सच्चाई के बारे में उसे पता चलेगा तो उसका दिल टूट जाएगा। तो जेंसी ये चाहती थी कि सोफी जो है वो भी उसकी तरह प्रैक्टिकल बने एंड चीजों को रियलिटी के फॉर्म में सोचे, प्रैक्टिकली सोचे। सो ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, does Geoff, uh, Geoff believe what Sophie says about her meeting with Danny Casey? तो जियोफ जो है वो पहले तो बिलीव नहीं करता, बट आफ्टर सम टाइम वो क्या है, बिलीव, uh, कर लेता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये no, at first Geoff doesn't believe that, uh, her sister Sophie may, uh, meet Danny Casey, but after some times Geoff has to believe that her sister has met Danny Casey because of her continuously, uh, convincing, uh, and, uh, examples of his physical appearance. इस तरीके से हम इस आंसर को फॉर्म कर सकते हैं कि किस तरीके से जो उसका भाई है वो पहले तो नहीं माना बट बाद में वो मान गया। Okay, next question, how did Sophie's father react when Geoff told him about her meeting with Danny Casey? तो क्लियरली इस स्टोरी में हमें पता है कि सोफी के जो फादर है वो बिलीव नहीं करते, वो क्या है इसके बातों पे बिलीव नहीं करते, एंड वो फाइनली क्या बोलते हैं कि उसकी जो डे ड्रीम, डे ड्रीमिंग की जो आदत है वो किसी दिन उसे ट्रबल में पुट कर सकती है, मीन्स उसे किसी दिन बहुत ही परेशानी में फंसा सकती है। तो ये था उसके फादर का रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Sophie not want Jancy to know anything about her meeting with Danny Casey? अब जेंसी को वो क-, कुछ भी जानने से क्यों नहीं देना चाहती थी, क्योंकि वो इस चीज को सीक्रेट रखना चाहती थी एंड जनरल ये मीटिंग थी एंड वो नहीं चाहती थी कि जेंसी जो है वो, अ, किसी को बताए या फिर जेंसी, अ, को ये पसंद ना आए उसका मिलना, या फिर इसे हम कह सकते हैं कि जेंसी को जेलसी ना हो। एंड अनदर थिंग, अ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है वो ये होगा कि जेंसी जो है वो प्रैक्टिकल है, वो बिल्कुल भी यकीन नहीं करती उससे डैनी कैसी के मिलने वाले बातों पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which was the only occasion when she got to see Danny Casey in person? तो कौन सा ओकेजन था वो? वो था फुटबॉल मैच। तो कौन से ओकेजन में उससे मिलना हुआ था? फुटबॉल मैच में। वही एकमात्र ऐसा ओकेजन था जिसपे जो हमारी सोफी है वो आज तक अपने लाइफ में डैनी केसी से मिली थी। Okay, forwarded to our next question.
Draw character sketch of Sophie's father. अब देखिए ये एक समझने वाला क्वेश्चन है एंड सोफी के फादर का मैंने रिएक्शन आपको बताया कि किस तरीके से सोफी के जो फादर है वो सोफी के बातों पे यकीन नहीं किए एंड इस वाले सीक्वेंस से आप जो है सोफी के फादर का जो कैरेक्टर स्केच है वो ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपका होमवर्क है एंड इसको आपको कमेंट में आंसर जरूर करना है। क्लियर? तो ये थे हमारे फर्स्ट सेट के क्वेश्चंस। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। जो सोफी के फादर का कैरेक्टर स्केच है वो आपके टेक्स्ट बुक में भी अच्छे से दिया हुआ है, तो एक बार ये वीडियो कंप्लीट होने के बाद अपना पूरा टेक्स्ट बुक आप थॉरली एक बार रीड कर लीजिएगा। इससे आपको न्यू वर्ड्स भी मिलेंगे कि किस किस पैटर्न में आप आंसर लिख सकते हैं एंड इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको बुक में मिल जाएगा। Okay, so our next question, Sophie lives in a world full of dreams which she does not know she can not realise. Comment. अब यहाँ पे हमें एक तरीके से इनडायरेक्टली बोला गया है कि सोफी का यहाँ पे कैरेक्टर स्केच डिफाइन करो, या इस स्टोरी में सोफी जो जो चीजें करती है वो चीज हमें यहाँ पे सिंपली बता देना है। तो सबसे पहले वो बुटीक के बारे में सोचती है, बुटीक के लिए वो सोचती है कि वो मैनेजर बनेगी एंड then वो सोचती है कि वो एक्ट्रेस बनेगी एंड एक्ट्रेस बन के वो पार्ट टाइम काम करेगी जिससे उसे अपने बुटीक के लिए भी टाइम मिल जाएगा। एंड सेकंड केस जो सोफी के साथ होता है वो है डैनी केसी से मिलने का। सेकंड केस उसके साथ होता है डैनी केसी से मिलने का, किस तरीके से उसके घर वाले यकीन नहीं हो करते बट वो अपने ख्यालों में डूबे हुए रहती है एंड कैनाल पे उससे मिलने भी चल, चले जाती है कि वो आएगा आएगा, बट रियलिटी में ऐसा कुछ होते रहता ही नहीं, वो आने भी नहीं वाला था, ना ही वो उससे लाइफ में कभी मिली थी। तो ये सारी चीजें हमें इन दोनों में एक्सप्लेन कर देनी इस आंसर के स्टार्टिंग में। देन हमको लिखना है कि वो रियलाइज किस चीज को की, जब उसे रियलिटी के बारे में पता चला तो उसे काफी हर्ट हुआ एंड उसका हार्ट ब्रेक हो गया। ये चीज हमें एक्सप्लेन कर रहे हैं। यही चीज जेंसी भी उसके साथ चाहती थी कि वो प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली सोचे। तो ये जो कमेंट है ना, यहाँ पे हमें यही चीजें सोफी के बारे में जो जो इस स्टोरी में हमने सुना वो पूरा लिख देना है और इसका कुछ एक्स्ट्रा आंसर यहाँ पे नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why was Sophie jealous of Geoff's silence. अब सोफी यहाँ पे जियोफ के साइलेंस से जेलस क्यों थी? क्योंकि सोफी चाहती थी उस दुनिया में जाना जहां जियोफ खोए रहता है। वो जानना चाहती थी कि दिन भर इसके माइंड में क्या रहता है एंड क्योंकि सोफी बहुत बात करती थी उसको यह अजीब लगता था कि ये कैसे शांत रह सकता है, इसके माइंड में क्या चलता है, और ये सारी चीजें उसे जाननी थी, इसलिए उसके साइलेंस से वो काफी जेलस होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Sophie like her brothers more than any other person. अपने भाई को बाकी अदर पर्सन से क्यों जानती थी? क्योंकि वही था जिससे वो अच्छे से बात करती थी एंड सारी बातें वो उसकी सुनता था एंड उसे सजेशंस भी देता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why Sophie attracted to Danny Casey. Why Sophie attracted to Danny Casey. अब ये मैंने स्टोरी के लास्ट में आपको बताया कि सोफी डैनी कैसी से अट्रैक्टेड क्यों थी। क्यों अट्रैक्टेड थी? क्योंकि वो एक फेमस स्पोर्ट्स पर्सन था।
एंड वो ऑलमोस्ट सेम एज का था, अ, अ, वो यंग एज का था। दैट्स वाई एक तरीके से हीरो वॉरशिपिंग का यहाँ पे केस था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, did Geoff keep up his promise, how do you know? ये वाले क्वेश्चन का आंसर आपको करना है। बस मैं आपको ये बता देता हूं कि ये क्वेश्चन कहां पर से पूछा गया है। जब जै-, सोफी का पूरा फैमिली फुटबॉल मैच देखने गया था, तब जैंसी के द्वारा सोफी को पता चलता है कि जैंसी को पता है सोफी डैनी कैसी से मिली है। इस वाले सीन पे जो, जब सोफी को लगता है कि मेरे भाई ने मेरा भरोसा तोड़ा है या मेरा प्रॉमिस तोड़ा है, उस जगह से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। अब आप समझ जाइए इसका आंसर क्या होना चाहिए, क्योंकि मैंने उस पोजीशन को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, क्योंकि वही इस स्टोरी में एक तरीके से हमको बीच में बता देता है कि जो सोफी है वो ऑलमोस्ट सपना ही देख रही थी। Okay, next question, damn that Geoff, this was a Geoff thing not a Jansie thing, why did Sophie say so? Okay okay okay, so ये भी उसी जगह का है जब जैंसी, अ, जो, सोफी को बताती है कि उसे पता है डैनी कैसी से मिलने के बारे में, तब सोफी यहाँ पे ये चीज बोलती है कि, अ, ये चीज जैंसी नहीं करती, ये चीज जियोफ ही कर सकता है। एंड जियोफ ने उसका प्रॉमिस जो है वो कीप नहीं किया, उसने जो है वो सभी को ये बात फैला दी कि उसकी बहन सोफी जो है वो डैनी कैसी से मिल के आई है। तो इसका रीजन यही है, इसी वजह से जो, अ, सोफी है वो या, ये बोलती है कि डैम that जियोफ, मीन्स जैसे हम किसी के बारे में बोलते हैं ना कि, अ, कोई भी, अ, के बारे में हमें सडनली ध्यान आता है कि ये काम वही कर सकता है, तो उसका नाम लेके हम इस तरीके से बोलते हैं, बस वही चीज यहाँ पे उसने कहा। तो रीजन में हमें यही लिखना है कि जब सोफी को जैंसी से पता चला कि उसके डैनी कैसी के मीटिंग के बारे में उसे पता है, तब उसने ये कहा डैम that जियोफ। जियोफ कौन था? उसका बड़ा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Jansie discourage Sophie? अब देखिए ये जो क्वेश्चन है वो रिपीटेड क्वेश्चन है इस जगह तक। Uh, Sophie from entertaining thoughts about the sports star Danny Casey. अब ये जो क्वेश्चन है एक तरीके से रिपीटेड क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि हमने जो पहला यहाँ पे देखा था ये क्वेश्चन, ये वाला, why does Jansie discourage her dreaming from having any such dreams, इस जगह पे हमने जो जो आंसर लिखे हैं वही सेम आंसर हमको वहां पे भी लिखना है, बट हमें थोड़ा सा ऐड कर देना है डैनी कैसी के बारे में। बाकी इस क्वेश्चन का जो आंसर है वर्ड टू वर्ड यही आंसर हमें वहां पे भी लिखना है, क्योंकि यहाँ पे भी यही चीज पूछा गया है कि क्यों जो, अ, जैंसी है वो सोफी को मना कर रही है, बट एक चीज एक्स्ट्रा ऐड ये ऐड कर दिया है कि डैनी कैसी से मिलने के लिए क्यों मना कर रही है। Clear? Next question, what thoughts came to Sophie's mind as she sat by the canal. अब ये चीज आपको यहाँ पे खुद से लिखनी है, इससे मुझे ये पता चलेगा आपने NCERT बुक रीड की है या नहीं, क्योंकि जैंसी के माइंड में जो जो थॉट्स आ रहे थे NCERT बुक के last page, second last page में, ये सारी चीजों को काफी अच्छे से वहां पे लिखा गया है स्टोरी के अंदर ही। तो वहां से आपको इस क्वेश्चन का आंसर करना है। ये दो होमवर्क्स आज आपके लिए हैं। Next question, what did Sophie imagine about her meeting with Danny Casey? देखिए सेम क्वेश्चन हो गया ऑलमोस्ट।
ये भी यहाँ पे भी वही चीज है कि उसके माइंड में क्या चल रहा था, कि क्या क्या वो इमेजिन की थी डैनी कैसी से मिलने का। अब देखिए, हर मीटिंग विद डैनी कैसी में वो क्या क्या इमेजिन की थी, वो विंडो शॉपिंग कर रही थी। विंडो शॉपिंग मीन्स दुकान के बाहर खड़े होकर सिर्फ चीजों को देखना, उसे कहते हैं विंडो शॉपिंग। एंड वो दोनों स्ट्रीट पे वॉक कर रहे थे, ऐसी डिफरेंट चीजें वो सब लाइन टू लाइन बुक के अंदर यहाँ पे लिखी हुई है बहुत ही अच्छे से, वही इसका आंसर होगा। Okay, so next question, what were Sophie's plans for her future, why would you call her unrealistic? तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, क्यों रिपीटेड है एक बार मैं फिर दिखा देता हूं आपको पिछला question. What were the options that Sophie was dreaming of, same ये जो क्वेश्चन है ना, ये यहाँ पे भी उसका आंसर लिख देना है क्या क्या सोफी वहां पे ड्रीम करती थी। अब बस एक चीज यहाँ पे एक्स्ट्रा है कि क्यों वो जो था वो अनरियलिस्टिक था। वो अनरियलिस्टिक इसलिए था क्योंकि उन सब चीजों के लिए पैसों की जरूरत थी एंड सोफी जो थी वो इकोनॉमिकली उतनी साउंड नहीं थी एंड उसका फ्यूचर डिसाइडेड था, उन दोनों को आगे चल के बिस्किट के फैक्ट्री में काम करना है एंड दैट्स वाई ये सारी चीजों जो थी वो अनरियलिस्टिक थी। Next question, I can see the future and now I will have to live with this burden, says Sophie. Discuss the statement in the light of chapter going places. अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, I can see the future and now I will have to live with this burden. किस फ्यूचर की बात कर रही है कि डैनी कैसी उससे मिलने नहीं आने वाला। किस बर्डन की बात कर रही है, उस रियलिटी की बात कर रही है कि डैनी कैसी उससे मिलने नहीं आया, इसके साथ वो जिएगी। एंड यहाँ पे हमको going places के अकॉर्डिंग इसको क्या कर देना है, डिस्कस कर देना है। तो हम यहाँ पे डिस्कस कैसे करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे बताएंगे कि किस तरीके से सोफी जो है वो इमेजिन करती है कि एक दिन वो डैनी कैसी से अपने स्ट्रीट में मिली। देन हमको ये बता देना है कि अगले दिन वो कैनाल में जब उससे डेट के लिए गए तो उसके माइंड में क्या क्या चला एंड वेट करते हुए फाइनली जब उसे रियलाइज हुआ कि डैनी कैसी उससे मिलने नहीं आने वाला है, तब उसे रियलिटी का बर्डन उसे हिट किया, उसको बहुत ही हर्ट हुआ एंड उस टाइम वो ये सोचती कि अब उसे उस बर्डन के साथ रहना ही है। यही चीज इस डिस्कस में हमें, इस क्वेश्चन में हमें डिस्कस करने के लिए कहा गया है एंड उसी के आसपास की चीजें हमें यहाँ पे लिख देनी। देखिए जब कोई सेंटेंस देके डिस्कस लिख देता है ना क्वेश्चन में, तो उस सेंटेंस के पहले थोड़ा सा क्या हुआ एंड बाद में क्या हुआ, ये चीजें हमें लिखनी होती है। Next question, it is not unusual for lower middle class girl to girls to dreams dream big. How unrealistic were Sophie's dreams? Okay, continue करते हैं। It is not unusual for lower middle class girl to dream big. How unrealistic were Sophie's dreams? अब फिर से ये क्वेश्चन क्या है, रिपीटेड है। क्यों रिपीटेड है? ऑलरेडी दो क्वेश्चन हम इसके आंसर लिख चुके हैं, तीसरी बार भी आंसर चेंज नहीं होगा, क्वेश्चन अलग है बट आंसर फिर से सेम होने वाला है। तो हर बार जो चीज मैं आपको बताता हूं, इंग्लिश में क्वेश्चंस नए बनते हैं, आंसर सेम होते हैं। क्लियर? तो हर बार आंसर रिपीट होते जाएगा। Next question, attempt a character sketch of Sophie as a woman who lives in her dreams.
अब यहाँ पे सोफी का कैरेक्टर स्केच बनाना है, तो इतने अच्छे से हमने सोफी का पूरा स्टोरी पढ़ा तो मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गया होगा कि सोफी किस टाइप की लड़की थी। तो अब यहाँ पे हम उसका कैरेक्टर स्केच बना लेते हैं। सबसे पहला लाइन हमारा आएगा डे ड्रीमर, सेकंड हमारा आएगा अवे फ्रॉम रियलिटी। जो सोफी थी वो रियलिटी से काफी दूर रहती थी, वो रियल दुनिया में नहीं रहती थी, वो प्रैक्टिकली नहीं सोचती थी। तो थर्ड हमारा पॉइंट यहाँ पे हम लिख सकते हैं इम्प्रैक्टिकल। एंड नेक्स्ट जो हम लिखेंगे वो क्या थी, वो क्या कह सकते हैं, um, हाई सेल्फ एस्टीम की थी, क्योंकि वो क्या करना चाहती थी, अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहती थी एंड बुटीक ओपन करना चाहती थी। एंड फ्यूचर में वो खोई रहती थी, फ्यूचर में खोई रहती थी, प्रेजेंट का उसे कोई ध्यान नहीं रहता था, सो फ्यूचर में लॉस्ट रहती थी वो। तो ये पांच हम हमें इस स्टोरी के थ्रू सोफी के कैरेक्टर के बारे में पता चला। अगर लॉन्ग आंसर में आया तो पांच लिख देंगे, शॉर्ट आंसर में आया तो तीन लिख देंगे। आंसर पॉइंट वाइज नहीं लिखना है, आंसर इंग्लिश में पैराग्राफ वाइज लिखा जाता है। अगर आप पॉइंट वाइज आंसर लिखेंगे तो मार्क्स आपके पक्का कट जाएंगे। तो आपको पैराग्राफ के फॉर्म में आंसर लिखना है। यहां मैं आपको पॉइंट्स में इसलिए बता रहा हूं कि इन पॉइंट्स के थ्रू आपको आंसर लिखना है, बाकी हेल्पिंग वर्ब के थ्रू इन सबको आपको एक साथ जोड़ देना है। Okay, next question, that was it for today. So काफी अच्छा ये स्टोरी थी हमारी, इंटरेस्टिंग स्टोरी थी एंड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर था। सो, हमने इस, इस, इस सेशन में इस स्टोरी का summary with question and answer, वो भी बहुत सारे कंप्लीट कर लिए हैं। एंड अब मुझे नहीं लगता कि कुछ इसमें एक्स्ट्रा करने की आपको जरूरत है। अब आपको एक बार बस अपना टेक्स्ट बुक रीड कर लेना है, ये जो स्टोरी उसे अपने बुक से रीड कर लेनी है एंड then आपका ये चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। नेक्स्ट आप काम हमको क्या करना है, एग्जाम के टाइम पे करना है। सो, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, स्टार्ट करने वाले हमारा पोएट्री सेक्शन। अब हमारा पोएट्री वाला पार्ट स्टार्ट होगा। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।